आज की ये रीडिंग हमारी करन्ट एनर्जी के उपर होने वाली है जिस परसन की फीलिंग्स, थॉट्स, एमोशन्स आप जानवा चाहते हो उनके नेम के अकॉर्डिंगली आपको अप्शन सेलेक्ट करने है यानि की अगर सामने वाले परसन का नाम A से L तक के लेटर्स के साथ में शुरू होता है तो आप ग्रूप 1 चूस करेंगे और अगर उनका नाम M से Z तक के लेटर्स के साथ में शुरू होता है तो आप ग्रूप 2 सेलेक्ट करेंगे time stamps दोनों के लिए आपको description box में मिल जाएंगे वहाँ से आप देख सकते हो कितने minute और कितने second पर आपकी reading शुरू हो रही है timeless reading है और इससे पहले कि हम आगे बड़े reading शुरू करें मैं एक workshop करवाने जा रही हूँ spell casting की जिसके बारे में मैंने सोचा health के लिए एक spell आपके साथ में share करूंगे आपको सिखाऊंगे किस तरीके से इन spells को perform करना है right so अगर आप interested हो तो आप screen पर दिये हुए number के थू contact कर सकते हो अपनी seat book कर सकते हो so अभी बढ़ते हैं reading की तरफ with group number one अगर आपके specific person का नाम A से L तक के letters के साथ में शुरू होता है then this is the reading for you so reading की शुरुआत हम करने जा रही है इस प्यारे से lovely से depth के साथ में इसमें love related messages ही है so देख लेते हैं कि जिस person के बारे में आप सोच रहे हो group number one उनके deep emotions इस समय पर आपके लिए क्या है यह person आपके लिए क्या feel करते है यहां से तीन cards में आपके लिए चुनूंगी और पहला card मेरे हाथ में आ गया है यहां पर message है passion का magnetic seductive quality surrounds you at present enjoy it आपका जो second card है is this one lovely beautiful dove pigeon है यह dove है new beginning का card है new adventure awaits embrace it and live it dreams live your dreams passionately और आपका जो third card निकल के आया है is this one group number one के लिए ठीक है यहां पर आपका message है close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful you can allow joy into your life regardless of your circumstances you currently find yourself in okay fine so पहली चीज़ तो मुझे जो यहां पर clear हो रही है यह person आपसे जुड़ी जुनके emotions है this person is very very passionate for you जिक है बहुत ज़ादा physical attraction भी है emotional attraction भी है आपके towards यह person आपको लेकर के बहुत ज़ादा serious है जिनके बारे में आप सोच रहे हो maybe आपको realize नहीं होता है या maybe इनोंने यह चीज आपसे confess नहीं करी है but आपकी जो presence है या आपकी जगा है इनकी life में वो बहुत ही जादा important है especially this time पर ठीक है bottom of the deck जो आप लोगों के लिए message निकल के आया है that is don't make decisions based on guilt or what you think you should do for it is only in being true to yourself that you can be true to others to confess something या आपको कुछ confess करना चाहते है या आपसे ये इनसान को जानना चाहते है right इन्हें ऐसा लगता है या इन्हें ऐसा लग रहा है इस present moment में कि कुछ ना कुछ mysterious चल रहा है आप लोगों के connection में या यहाँ पे थोड़ा सा मैं ये भी देख रही हूँ कि ये अपने आपको open up होके express नहीं कर पा रहे है openly express नहीं कर पा रहे है जो भी इनकी desires है जो भी इनकी feelings है आपके towards right जो कि मुझे काफी जादा passionate दिखाई दे रही है दूसरी चीज़ यहाँ पे मैं देख रही हूँ new beginning तो कुई नहीं शुरुआत करने की बारे में ये सोच रहे है या आप लोगों का जो connection है आप लोगों का जो relationship है उसमें एक कुछ नया stage नया phase जो है वो शुरू होने वाला है close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful you can allow joy into your life regardless of the circumstances you find yourself in ये person आपको बताना चाहते है या ये ऐसा feel करते है कि आप अपनी life में बहुत ज़्यादा happiness और positive चीज़ें अच्छी चीज़ें खुशी आप deserve करते हो अपनी life में अपनी जीवन में बले ही कैसे भी circumstances आप लोगों के चल रहे हो बले ही कैसे भी problem हो अगर कुछ issues चल भी रहे है so regardless of those problems this person wants you to be happy ये आपको खुश देखना चाहते हैं आपको हस्ते वो देखना चाहते हैं ये चाहते हैं कि आपकी life में बहुत सारी blessings और abundance आए तो यहां से clear हो रहा है कि इनकी intention आपके लिए बहुत ज़्यादा positive है और प्यार के point of view से मैं देखू तो हाँ ये person काफी ज़्यादा आपकी तरफ attracted है बहुत ज़्यादा care भी आपकी करते है अभी tarot cards की help से हम जान लेते हैं कि इनके जो emotions हैं आपके लिए समय पर क्या है we will take some more clarity group number one के लिए जिनके बारे में आप सोच लगे हो उनके emotions इस समय पर आपके लिए क्या है group number one ओके तो पहला card आपका है wheel of fortune आप लोगों के बीच में मुझे लग रहा है कुछ चीज़े हैं जो बदल रही है नई beginning की तरफ आप move कर रहे हो second card आपका निकल के आया है magician का card okay and your third card is the fool card no major arcana निकल के आये है तो मुझे ऐसा लग रहा है यह person आपको लेकर कुछ ना कुछ risk लेने वाले है या यह कोई ऐसा decision लेने वाले है कुछ ऐसा action लेने वाले है जिसका आप बहुत विसबरी से इंतजार कर रहे हूँ या आपको बहुत लंबे समय से होप है कि सामने वाला person कुछ ऐसा कहेंगे या कुछ ऐसा करेंगे या कुछ ऐसा करेंगे यह कुछ पॉजिटिव आक्शन कुछ पॉजिटिव डिसिजन वोने वाला है इनकी तरफ से जिसकी वजह से आप लोगों की situation में बहुत सारे अच्छे अच्छे changes तो water sign से scorpio आ रहे हैं अब बाकी मुझे ऐसा लग रहा है कि earth और fire sign वाले लोग यहां पर काफी है bottom of the deck जो card निकल के आया है that is king of wands कुछ चीज इनोंने अपने mind में clear कर ली है कुछ decide कर लिया है यहां पर confusion की energy मुझे बिल्पल भी नहीं आ रही है this person knows what they want अभी फिलाल इनके mind में बहुत सारी चीज़े clear हो गई है present को लेकर के भी और आप लोगों के relationship के future को लेकर के भी तो अगर यह कहीं अटके हुए थे कुछ decide नहीं कर पा रहे थे किसी चीज में आगे नहीं बढ़ पा रहे थे आप से जुड़ी आपके relationship से जुड़ी तो बहाँ पे कुछ positive movement होती भी मुझे दिखाई दे रही है चीज़ें आगे बढ़ती भी दिखाई दे रही है from this person's end और मैं यहाँ पे देख रही हूँ उन लोगों के लिए message है कि जो सामने वाले person के साथ में relationship में नहीं है अगर आप इनको पसंद करते हो और आप इनसे expect कर रहे हो कि आपको approach करेंगे आपसे बात्चीज शुरू करेंगे तो ऐसे होने के भी chances मुझे आप में दिख रहे है कुछ planning already इनके mind में चल रही है तो this person is very very attracted towards you so जो crush वाली situation है अगर आप इनको पसंद करते हो तो यह सामने वाला person भी आपको उतना ही like करता है और जो लोग relationship में है उनके लिए मैं देख रही हो अगर आपको ऐसा लग रहा था कि आपके relationship में से कही ना कही कुछ chemistry आप लोगों का जो spark के relationship का वो कम हो रहा है तो वो सारी चीज़े वो vibe पहले वाली vibe वो new spark, charm आप लोगों के relationship में वापस आता हो मुझे दिख रहा है ठीक है With each passing day I can see कि आप लोगों के बीच में attraction बढ़ रहा है या यह person आप से जुड़ी आपके looks से जुड़ी आपके face से जुड़ी कुछ ऐसी चीज़े notice कर रहे है जिनको देख करके बहुत ज़्यादा अकरशित हो रहे हैं आपके तरफ यास यह physical attraction तो है ही लेकिन उससे ज़्यादा यह person आपकी personality से बहुत ज़्यादा अट्राक्टेद है ग्रूप नुबर वन ठीक है fine commitment के भी मुझे यहाँ पर vibe आ रही है क्योंकि चीज़े आगे बढ़ रही है तो अगर आप commitment expect कर रहे हैं अपने partner से तो उस चीज़ की बार में वो सोच रहे हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ इस direction में decision लेने का इन्होंने मन बना लिया है और बहुत सारे लोगों के लिए अगर ये person इस energy के उपर act करते हैं तो आने वाले दो से तीन हफतों के अंदर you will see a very very positive change चीज़े अचानक से आपको लगेगा आपकी situation में आगे बढ़ने लगी है या जो factors पहले आपके relationship में supportive नहीं थे वो सारी चीज़े things are turning into your favor so जो कुछ भी हो रहा है वो सारी energy आपके आसपास जो है लोग है situations है वो सब कुछ relationship को slowly and gradually support करने लगे and everything will start falling into place जैसा आपने सोचा था या जैसा आप चाह रहे हो उस तरीके से energy जो है वो line में आ रही है मुझे ऐसा लग रहा है कि आप मेंसे viewers मेंसे बहुत सारे ऐसे लोग है जिन्होंने कुछ manifestation techniques strive करी है practice करी है काफी time से आप कर रहे हो और वो successful हो रही है उनका result आपको definitely देखने को मिलेगा the magician card यहाँ पे एकदम center में हमारे लिए main card निकल के आया है magician का so yes इस person को लेकर कि अगर आपने कोई manifestation करी है किसी भी तरीके की वो आपके लिए काम कर रही है उसको आप चाहो तो आप continue कर सकते हो और अगर आप उस process को खतम कर चुके हो तो उसको आप दुबारा से repeat कर सकते हो to speed up the process right yes and यहाँ पर एक tip मैं और दे देती हूँ manifestation की बात यहाँ पर चल रही है spell casting का भी हम लोगों ने discuss किया था intro में तो जो लोग और आप कोई love spell cast कर चुके हो तो next जो आप spell cast करने जाओगे make sure that you add some coffee to your spell आप अपने spell में जब coffee को add कर दोगे अपने magic में coffee को add कर दोगे तो आपका जो result आएगा spell का वो बहुत fast आएगा right so try this और जो लोग spell casting नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी मैं बता देती हूँ कि आप कुछ ऐसी चीजने try कर सकते हो like morning में जिसे आप अपने लिए चाय बनाते हो या कुछ आप अपने लिए coffee बनाते हो तो उसको आप clockwise stir कीजिए ठीक है आपने जब पैन में अपने coffee ये चाया बना रहे हो उसको आप clockwise stir कीजिए उसमें शुगर की जगा आप honey add कीजिए and इस intention के साथ में उसको stir कीजिए कि you are attracting this person आप इस person को अपने life में attract कर रहे हो और आपके रिष्टे में मिठास बूर रहे है अगर आप married हो और आपके husband और wife आपके साथ में रहते हैं तो आप इस drink उनके साथ में भी share कर सकते हो हमारी जो intentions होते हैं guys वो बहुत powerful होती है और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी बहुत strong energy है आप लोग जो सोचते हो वो हो जाता है या जो बोलते हो वो हो जाता है यहाँ पे तई लोग ऐसे present हैं जो कि master manifestors हैं ठीक है जो अपनी energy से अपने thoughts से बहुत तेजी से चीज़े manifest कर लेते attract कर लेते हैं तो इस power का आपको एकदम सही इस्तिमाल करना है ताकि इससे आपको फायदा हो और किसी और को नुपसान भी ना हो ठीक है अभी देखते आगे कुछ और clarity ले ले लेते हैं इनकी feelings, thoughts, emotions आपके लिए क्या है group number one let's see आपका next जो card निकल के आया है that is eight of cups okay then you have high priestess मैंने कहा master manifestors है यहाँ पर magician का card निकल के आया है और उसके साथ में high priestess का card निकल के आया है this is also indicating a soulmate connection बहुत सारे लोगों के बीच में group number one में soulmate connection भी है then you have nine of wands see things are moving forward यह person finally आप लोगों के relationship में जितनी भी problems थे उनको हटा रहा है अपने रस्ते से यह जो negative beliefs इनोंने अपने mind में fix कर रखे थे वो negative चीजों को यह remove कर रहे है so that आप लोग अपनी जर्नी में बिना किसी problem के बिना किसी negativity के आगे बढ़ाओ यहाँ से देख लेते overall energy क्या आ रही है group number one see how beautiful this is four of wands I told you marriage है commitment है इस तरही कि wife मुझे आ रही है इस person की तरफ से यह पुरानी energy को clear out करना चाते है आप लोगों की relationship में stability और growth manifest करना चाते है they want to give you priority इस समय पर यह आपको importance देना चाते है समय देना चाते है priority देना चाते है okay so एक बहुत ही negative thought process से निकल करके यह person एक positive thought process में एंटर कर रहे है यानि कि अगर इनके mind में बहुत जादा negative thoughts आते थे बुरे विचार जादा आते थे घवराट होती थी confusion होती थी या गुस्ता इनको बहुत जादा आता था जब यह आपके बारे में सोचते थे या connection के बारे में सोचते थे या ऐसी situations चल रही थी तो एक तरीके से अंधेरे में से रोशनी की तरफ यह person मुझे move करते वे दिखाई दे रहे हैं इनके emotions जो है वो आपके लिए बहुत जादा positively transform होते वे देख रहे हैं मैं यहाँ पर यह भी देख रहे हूँ क्या आपको respect और importance यह person जो है देने वाले हैं I can also see कि आप में से कई सारे ऐसे लोग हैं जिनके relationship में जिनके इस connection में पिछले 8 महीने से कुछ ना कुछ problem चल रही है या आप जब भी reading देख रहे हो पहला जो august बीता है इससे पहले जो august का month बीता है तब से भी आप लोगों के connection में कुछ issues चल रहे हैं और आप लोगों के बीच में शाहिए बहुत सारे ups and downs भी आए हैं प्रॉबबली आप लोगों का break up patch up, break up, patch up ऐसी situation भी आप लोगों की चलती रहती है and maybe आपने आप में से कई सारे लोग यासे हैं जो no contact में भी हैं इस समय पर या जिनके relationship में बिल्कुली break आया हुआ है तो वहां से मुझे ऐसा लग रहे हैं ब्रेक आने के बाद दुबारा से आप लोगों की जो गाड़ी है वो start होने वाली है वापस से आप लोगों का जो relationship है वो on track आने वाला है इसको energy को आप affirm कीजिए अपने मन में yes बोलिए चाहें तो वीडियो पर आप comment भी कर सकते हो yes लिख सकते हो ठीक है claim this energy affirm this energy divine की तरफ से this is the message for you जो इस वीडियो के थरू इस reading के थरू आप तक पहुँच रहा है group number one also जब आप youtube पर readings देखते हो यह किसी भी platform पर आप कोई भी predictions वगरा देखते हो तो यह coincidence नहीं होता कि अचानक से आपके सामने कोई you know video आजाए it is all planned यह messages जो है यह आपको मिलने थे आप तक यह उर्जा आप तक यह energy पहुचनी थी इसलिए आप इस समय पर यह reading देख रहे हो मेरे थू आप इस messages को आप गें कर रहे हो right so claim this energy yes so मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर there is one more message and this is the last message for group number one आप पावर में आने वाले हो यानि कि आपका dominance जो है इनकी life में और आपके relationship में बढ़ने वाला है third party की energy मुझे यहाँ पर पिलाल तो इतनी जादा strong नहीं दिखाई दे रही है लेकिन हाँ 5 से 10 प्रतिशत लोग ऐसे हो सकते हैं जिनकी life में third party situation चल रही हो but वो भी मुझे एकदम खतम होने के कगार पर दिखाई दे रही है क्योंकि आपके person का जो जुकाओ है या उनका जो inclination है बिसिकली वो आपके towards जादा बढ़ता हुआ दिख रहा है राइट? येस, this is what we have for group number one गाईज अगर आपको reading अपनी पसंद आई है और आपको ऐसा लगता है कि ये reading आपके साथ में resonate करती है तो सबसे पहले video को like दे दीजे आप नए हूँ मेरे चानल पे तो subscribe कर लिजे Tarot by TJ और workshop में अगर आप interested हो तो screen पर दिये हुए number पी थुरू आप contact कर सकते हो I will see you guys next time Till then namaste and take care Namaste group number two अगर आपके specific person का नाम letter M से Z तक के साथ में शुरू होता है then this is the reading for you So सबसे पहले reading की शुरुआत हम करेंगे oracle cards के साथ में and we will see कि ये जो person है जिनके बारे में आप सोच रहे हो इनके deep emotions आपके लिए क्या है समय पर इनके subconscious mind में आपके लिए किस तरीके की energy है So this is your first card यहाँ पर message है criticizing one another will only lead to further unhappiness love and accept each other as you are and your relationship will magically transform all right next आपका जो card निकल के आया है is this one इसमें आपके लिए जो message आया है this is manifesting miracles your dream is soon to be is soon to become reality trust your heart and continue to follow its guidance okay fine and जो आपके लिए third card निकल के आया है I will pick this one this is your third card okay यहाँ पर आपके लिए जो message है that is if you could do anything what would it be the answer dwells in your heart not in your mind for the heart is the gateway to the soul all right so मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर की जो soul है या उनका जो subconscious mind है वो चाहते है कि आप अपने intuition को follow करो आपका जो दिल चाहता है जो आपका दिल कह रहा है जो आपके emotions आपको जिस direction में लेकर के जा रहे हैं आप उसको चुनोगो आपके लिए सही direction होगी आप लोगों के union के लिए आप लोगों के relationship के problems को sort out करने के लिए bottom of the deck जो आप लोगों के लिए message निकल के आया है that is emotions are a natural and necessary part of life but they can also distort your perception and cloud your vision in order to see things clearly you must let go of resentment आपके मन में अगर इस रिष्टे से जुड़ा इस person से जुड़ा पुराने experiences से जुड़ा कोई पश्तावा आप carry कर रहे हो तो उसको let go करने की जुरुत है यह message आपके partner के higher self की तरफ से है यानि कि उनकी जो soul है उनकी जो divine soul है उसकी तरफ से आपके लिए यह message है group number 2 आपके partner की soul, उनका mind, उनका subconscious mind चाहता है कि आप अपने दिल को follow करे अपने emotions को follow करे अपने intuition को follow करे तो आपको काफे ज़्यादा clarity मिलेगी अगर आप confused चल रही होतो और अगर आपके partner आप लोगों के connection को लेकर के confused है या कुछ फैसला नहीं ले पा रहे है किसी चीज में अटके हुए है कहीं stuck है तो उनके लिए भी उनके higher self से यही same guidance है उनको भी अपने emotions को और अपने intuition को follow करने की ज़रत है और उनके मन में जो negative भावनाए जो नकरात्मक भावनाए बैठी हुई है उनको let go करने की बहुत ज़्यादा need मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके partner कोई miracle manifest कर रहे है यहाँ पर बहुत ज़्यादा group number one में भी manifestation की energy थी cards were different लेगिन energy जो थी वो manifestation की बहुत ज़्यादा strong थी यहाँ पर भी मुझे strong energy दिख रही है group number two में भी शायद कई ऐसे लोग है जो manifestation methods ट्राय कर रहे है spell castings कर रहे है या किसी भी form का manifestation आप कर रहे हो उससे आप लोगों के relationship में definitely positive energy आ रहे है group number two और मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके partner के जो जो उनका heart chakra है वो कहीं न कहीं open हो रहा है आपके towards राइट तो अगर उनके मन में किसी तरीके के कुछ negative चीज़ें भी थी आपके relationship के past को लेकर के या आपको लेकर के तो वो negativity जो है वो धीरे धीरे हटती भी मुझे दिखाई दे रहे है यहाँ पर एक और message दिखाई दे रहा है आपके partner के higher self की तरफ से वो चाहते हैं कि आप उनको जैसे वो हैं वैसे ही आप उनको accept करो वैसे ही आप उनको अपनाओ उनकी अच्छाईयों को आप accept करो और उनकी जो negative traits हैं उनको भी आप accept करो कुछ इस तरीकी का message आ रहा है because acceptance से ही धीरे धीरे इस इंसान के अंदर transformation आएगा अगर आप बात बात पर argue करने की आपकी आदत है तो वो आपको बदलनी पड़ेगी और अगर आपके partner की आसी आदत है तो उनको भी इस nature को अपने या इस tendency को change करना चाहिए ठीक है If you could do anything what would it be the answer dwells in your heart not in your mind for the heart is the gateway to the soul again this is the same message अपने दिल को follow करने के लिए कहा जा रहा है अपने emotions पे trust करने के लिए कहा जा रहा है कई बार ऐसा होता है कि किसी particular situation को लेकर के बहुत strong हमको gut feeling आती है लेकिन हम उसको ignore कर देते हैं and then later on we realize कि अरे हमने ऐसा ही सोचा था ऐसा ही होने वाला था या ऐसा ही हो गया और हमने उस तरीके से act या react नहीं किया जैसा कि हमको करना चाहिए था so यहाँ पे message आपके लिए कि आपका जो intuition आपकी जो gut feeling है आपकी situation को लेकर के उसको आपको trust करना है उसको follow करना है जो हमारा intuition होता है जो सही intuition होता है वो कभी भी हमको misguide नहीं करता है या उस intuition पे act करने से आप कभी भी life में stuck नहीं होते हो फस्ते नहीं हो so you also have to learn how to trust your intuition ठीक है आपके partner की तरफ से भी यही similar energy आ रही है उनकी तरफ से भी मैं यही चीज़ फील कर रही हूँ कि यह person जो है शायद पहले बहुत जादा materialistic या masculine energy में रहा करते थे but slowly and gradually इनकी जो energy है वो change हो रही है feminine की तरफ move हो रहे है emotions की तरफ, spirituality की तरफ इनका energy इनकी transform हो रही है इस समय पर और इसका जो main source है वो आपकी feelings की तरू हो रहा है आप बहुत शिदत से बहुत ही जादा strongly आप manifest कर रहे हो अपने मन में, maybe affirmations again किसी भी तरीके से वो affirmations जो है आपकी manifestation है वो universe के द्वारा accept करी जा रही है और उसके थ्रू जो है जो है जो आप call लगा रहे हो उपर वो वहां तक आपके partner तक वो energy पहुच रही है and it is changing their energy towards you उनके emotions जो है वो negative से positive होते भी मुझे दिखाई दे रहे है this is again one common message जो कि मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी एक दो particular लोगों के लिए नहीं है इन जनरल सभी के लिए है this is the message for mankind okay emotions जो है negative emotions देरी-देरी खताम हो रहे है positive emotions hope की तरफ हम move कर रहे है अच्छी positive energy की तरफ हम लोग इस समय पर move कर रहे है right अभी taro की help से भी देख लेते है group number two आपके partner की emotions है उनकी जो feelings है इस समय पर आपके लिए क्या है यह person आपके लिए क्या feel कर रहे है क्या सोच रहे है group number two के लिए let's see यहां से मैं तीन cards आप लोगों के लिए pick करूंगी आपका first card निकल के आया है wow it's wheel of fortune ठीक है fine second card है आपका six of cups so very soon this person is going to offer you something जो आप मांग रहे हो और यह मैं देख रहे हूँ यह एक तरीकी से universe की तरफ से gift ओने वाला है आपके लिए और आपका guys tower card भी निकल के आया है तो ऐसे कुछ situation आ सकती उससे बच के रहना है आपको ठीक है कुछ destruction की energy भी यहाँ पे निकल के आ रही है थोड़ी से मुझे यहाँ पे revenge की energy भी दिख रही है कुछ लोगों की और bottom of the deck जो card निकल के आया है that is knight of cups so again this person is moving towards you कुछ offer देने के लिए कुछ आपको gift करने के लिए कुछ ऐसा आपको देना चाहते हैं जुसका की आप बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हो again I am feeling this very strongly कि यह message बहुत सारे लोगों के लिए है यह message से group number 2 के लिए सीमित नहीं है यह message mankind के लिए है okay love की जो energies हैं वो दीरे दीरे आगे बढ़ रही है लेकिन जैसे positive energy आगे बढ़ती है negative energies उसको रोकने की पूरी-पूरी कोशिश करती है okay so आपको यहां पर कोशिश करनी है कि अपने connection में आप जितना हो सके अच्छाई बनाए रखें अपने behavior को आप positive रखें भी humble and respectful towards your partner अगर आप वो सारी चीजें अपने partner से बदले में पाना चाहते हो तो आपको वही चीजें देनी भी होंगी सामने वाले person को ऐसा नहीं हो सकता कि आप उनको value ना करें आप उनको respect ना करें and then आप expect करें कि सामने वाला person जो है वो सारी चीजें आपको दे So you have to be the creator जो आप चाहते हो अपने relationship में होते हुए देखना चाहते हो वो पहले आपको खुद से अपने अंदर से generate करना पड़ेगा यहां पे बहुत सारे viewers ऐसे हैं जो कि बदला लेने की भागना रख रहे हैं या तो आपके partner ने कुछ negative किया है past में आपके साथ में और आप कुछ न कुछ कहीं न कहीं आपके mind में यह चीज आती है कि यह person अपना कर्मा कब भोगेगा क्योंकि request भी आती है मेरे पास ऐसी बहुत सारे लोगों की किसी से बदला लेना है उसके लिए spell बता दो किसी से किसी को उनका कर्मा जो है उनके bad कर्मा का result उनको कम मिलेगा यह बता दो और फिर अगर आप expect कर रहे हो कि वो person बहुत अच्छी energy लेकर कि आपके life में वापिस आएगा तो ऐसा नहीं होगा आपको भी forgiving होना पड़ेगा अगर आप relationship maintain रखना चाहते हो तो अगर आपने वहीं के वहीं बात खतम कर दी है तो आप आगे बढ़ सकते हो बट स्टिल उस case में भी बदले की भावना अपने मन में रखना जो है वो बहुत ही एक गलत चीज है वो आपकी कर्मा को पूरी तरीके से destroy कर देगा खराब कर देगा और आपके आने वाले अगले जो connection होंगे relationship होंगे उनके उपर भी उसका negative असर पड़ेगा ही पड़ेगा so क्योंकि कुछ viewers की energy ऐसी है यहाँ पर यापकी partner की energy नहीं है जादा तर मुझे ऐसा लग रहा है कि यह viewers की energy है अगर आप बदले की भावना अपने मन में रख रहे हो तो उसको दबा दो उसको हटा दो negativity को बढ़ने मत दो क्योंकि बढ़ेगी जिस पौदे को आप पानी डालोगी वही पौदा ग्रो करेगा नगर आत्मक्ता को आप बढ़ने दोगे तो वह बहुत ज़दा बढ़ जाएगी और फिर वह बढ़ते बढ़ते उसकी जड़े हैं वो सिर्फ आपकी personal life में नहीं वो आपकी professional life में भी वो negativity आपको दिखने लगेगी वो हर जगा हो जाएगी इससे पहले उसको जड़ से आप वहीं से काट दो आपके mind में जब भी कोई negative thought आए उसको वहीं आप रोग दो और कोशिश करो कि उस negative thought को वो ज़िए sentence, negative sentence आपके mind में बना है किस तरीके से आप उसको positive कर सकते हो ठीक है? Yes Although बहुत सारे लोगों के लिए अच्छी energy आ रही है यहाँ पर Good energy मैं देख रही हूँ Situation जो है वो अच्छा turn लेने वाली आप लोगों के लिए Manifestations आपके पूरी हो रही है But make sure कि जो कुछ आप manifest कर रहे हो वो गलत नहीं है And जो लोग wait कर रहे हैं सामने वाली person को उनका कर्मा कब मिलेगा कब उनको सदा मिलेगी universe की तरफ से कब God उनको punish करेंगे तो उनको तो समय रहते जितना उनकी destiny में जिस हिसाब से लिखा होगा Definitely उनको punishment मिल जाएगी अगर उस person ने कुछ गलत किया होगा लेकिन अगर आप सोचते रहोगे तो आप भी नहीं बच पाऊगे क्योंकि आप बुरा चाहा रहे हो अगर किसी के साथ में बुरा होते हो देखना चाहते हो भले ही वो इनसान कैसा भी हो लेकिन आपके औरा में भी वो negativity आ गई है तो इस चीज को यहीं रोक दिजे क्योंकि आप बहुत strongly चीज़ें manifest कर रहे हो इस समय पर आपका connection divine के साथ में बहुत ज़्यादा strong है group number two आप में से बहुत सारे लोगों का third eye chakra, crown chakra activated है open है and आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप जो भी wishes मांग रहे हो, जो कुछ भी आप pray कर रहे हो, अपने partner के लिए या किसी भी person के लिए, कई लोग third party situation में, third person का बुरा बुरा बोलते हैं, उनको उनके लिए बुरा चाहते हैं, इस भावना को आपको control करना है अगर आप life में अच्छी चीज़े पाना चाहते हो, तो अच्छाई आपको देनी भी पड़ेगी, आपको अपने अंदर से वो positive energy generate करनी पड़ेगी, right? fine, so ये चीज़ मैं देख रही हूँ, आपकी partner जो है उनके emotions में positive transformation आ रहा है, आप लोगों के towards चीज़ें आगे बढ़ती भी मुझे दिखाई दे रही है और negativity से बचने की सलहा आपको दी जारी है divine की तरफ से, अपने connection को भी बचाने के लिए, अब यहाँ पर ऐसा जरूरी नहीं है कि negativity आप ही create करने हो, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनके connection को, कई बार लोगों के रिष्टों को भी नजर लग जाती है evil eye हो जाता है, right so उससे भी आपको आपकी connection को बचा के रखना है, कैसे बचा के रखोगे, मत बताओ लोगों को जितना आप लोगों के साथ में अपने personal बातें, अपने अच्छाईयां, अपने खुशियां share करोगे, कई लोग ऐसे होंगे, जो खुश होंगे कई लोग ऐसे होंगे, जिनको jealousy हो जाएगी, क्योंकि शायद वो energy या वो situation उनकी life में नहीं है unfortunately, right, so ना चाहते हुए कई लोग evil eye दे देते हैं इसलिए अपने personal life को आप जितना low की रखोगे, उतना जादा आपके लिए beneficial होगा, right आपको भी नज़र नहीं लगेगी, आपके partner को भी नज़र नहीं लगेगी, और negative energies से आपका connection जो बचा रहेगा सिर्फ जो आपके बहुत करीबी लोग हैं, जिन पर आप trust कर सकते हो, उन्हीं के साथ में आप अपने मन की बातें अपने रिष्टे की related बातें उन्हीं लोगों के साथ में आप share करो fine, okay another message for you is five of swords कुछ और हम clarification ले रहे हैं टारो से इनकी energy आपके towards क्या है, यहाँ पर group number two में एक difference में जरूर देख रही हूँ group number one के comparatively यहाँ पर spiritual energy जो है बहुत ज़्यादा strong है, आप लोगों का बहुत strong spiritual connection है अपने partner के साथ में, और karmic connection भी है, यानि past life connection है आप लोगों का, ठीक है we have queen of wands और यहाँ से पहला card आपका निकल के आया है दुबारा से five of pentacles का तो कुछ issues आप लोगों के relationship में मैं देख रही हूँ चल रहे हैं जो की सिर्फ और सिर्फ अगर आप अच्छा सोचना शुरू कर दें, अपने partner को आप appreciate करना शुरू कर दें, उनकी चोटी-चोटी अच्छाई को अगर आप acknowledge करना शुरू कर दें, तो यह issues आप resolve कर सकते हो कई बार लोग stubborn हो जाते हैं कई बार आप लगतार लोगों से complain करते रहो भई, आपने यह गलत कर दिया आपने वो गलत कर दिया, वो person बजाए कि अपने गलती को सुधार दे के irritate हो करके, यह frustrate हो करके और negative चीज़ दे करेंगे इससे अच्छा कि उनमें आपको जो छोटी-चोटी अच्छा ही दिखे, आप उसकी तारीफ करो आप उस चीज़ को admire करो और आप देखोगे कि सामने वाले परसन के behavior में एक बहुत ही positive change आएगा, यह चीज़ आप जरूर ट्राय करके देखना, यह ऐसे tips है guys, जो कि जिसमें कि आपको कुछ खरीदने की जुरूरत नहीं है, आपको कुछ खर्चा करने की जुरूरत नहीं है, आपको कोई energy यहाँ पर निकल के आ रही है, bottom of the deck eight of wands का card है so बहुत जल्दी quick action होने वाला है यहाँ पर relationship से जुड़ी energy यहाँ पर निकल के आ रही है, there is a heart yeah, so reconciliation हो रहा है बहुत सारे लोगों का आने वाले time में, यह person आपको बहुत जादा admire करने वाले हैं, आपको बहुत जादा value देने वाले हैं again, यह सारी चीजे पहले आपको इन्हें offer करनी पड़ेंगी, कई बार ऐसा होता है कि सामने वाले person को सिखाना पड़ता है, so शायद आपको यह lesson इनको सिखाने पड़ेंगे, तभी अगर वो सारी बाते हैं, जो cards के थूँ मैंने आपको explain करी है, अगर यह सारी energy आपके साथ में resonate कर रही है तो इस समय पर जो divine के थूँ guidance और messages आ रहे हैं, group number 2 यह definitely आप ही के लिए हैं, ठीक है I can also see कि आपके partner को इस समय पर ऐसा लग रहा है कि आपकी life में कुछ चीजें चल रहे हैं जिससे की वो बहुत दूर है जिससे की वो बहुत ज़ाधा detached है या आपकी feelings को वो बहुत अच्छे से deep level पर इस समय पर नहीं समझ पा रहे हैं, उनको ऐसा भी लग रहा है कि आपके life में कुछ ऐसे events चल रहे हैं जिनका वो एक हिस्सा नहीं है इससे की वो बहुत सारे लोग जो है जिनका break up हो चुका है या no contact situation में है, बिल्कुल बात चीट नहीं है कोई contact नहीं है सामने वाले person के साथ में, आपके partner को ऐसा लग रहा है कि वो बहुत कुछ miss कर रहे है, ठीक है आपकी life में जो कुछ हो रहा है या आप जो कुछ positivity उनको पहले देते थे, वो सारी चीज़े ये person अभी present time में miss कर रहे है and there is a craving इनके अंदर बहुत जादा strong craving है आपकी energy से reconnect करने के लिए, यहाँ पर reconciliation का, reconnection का बहुत strong message मुझे दिखाई दे रहा है five of swords का card जो आपका सबसे पहला card निकल के आया है this is telling me कि या तो इन्होंने past में आपकी कभी insult करिये group number two, या कुछ ऐसा इनका behavior ना है आपके towards जिसमें कि आपको बहुत जादा इन्होंने let down किया है, लोगों के सामने शायद आपकी image को इन्होंने harm कर दिया है, चाहते हुए या ना चाहते हुए उसका अफसोस मुझे ऐसा लग रहा है इनके मन में आ रहा है और अपनी गल्ती को ये सुधारना चाहते है चीजें ये आप लोगों के बीच में बदलना चाहते है queen of wands का card again यहाँ पर with the six of cups yes, this person wants to give you a lot of things जो कुछ आप deserve करते हुए वो सारी चीजें ये आपको देना चाहते है ये सबसे जादा तो मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर एक और message है ये आपको लोगों से introduce करवाना चाहते है maybe family से introduce करवाना चाहते है as an important person in their life ये लोगों को दिखाना चाहते है बताना चाहते है कि आप इनके साथ में connected हो या आपका इनके साथ में रिष्टा है और ये कितने proud हैं आपको लेकर के या इनका जो इनकी जो energy है आपके towards कुछ इस तरीके की है कि ये बहुत अच्छा feel करते है अंदर से कि आप इनकी life का एक हिस्सा हो भले ही आप contact में हो या ना हो लेकिन आप जितने भी समय इनके साथ में जुड़े रहे हो वो सारे time, वो सारी चीजे जो है वो इनके लिए बहुत जादा matter करती है maybe past में ऐसे incidents हुए है उपर act करते हैं, action लेते हैं तो आपको वो सारी चीजें जो आपने खोई है past में वो सारी चीजें आपको मिलने वाई हैं Yes, there is one more message group number two के लिए कि कुछ third party का influence शायद कई लोगों के connection में हो सकता है या third party कुछ ऐसी हो सकती है जो आप लोगों के रिष्टे में problem खड़ी करना चाहती है तो अगर ये कोई person है, इनसे आपको बहुत ज़्यादा बचके रहना होगा अगर ये कोई ऐसी situation है तो आपको कोशिश करना होगा कि किसी तरीके से आप इस situation को avoid करो Right, and quick movement, quick movement, forward movement is coming Knight of cups है, Eight of wands है बहुत सारे लोगों के लिए ये reading देखने के आठ दिन के अंदर-अंदर आपके partner जो है कुछ action या कुछ decision आपके towards ले सकते हैं क्योंकि इस समय पर जिस गती से, जिस speed से उनके mind में positive thoughts generate हो रहे हैं अगर वो समय रहते अच्छे time पर उनके उपर act कर देते हैं तो आप लोगों के relationship में अगर कुछ issues हैं तो वो definitely resolve हो जाएंगे reconciliation के होने के यहाँ पर बहुत-बहुत strong chances मुझे दिखाई दे रहे हैं group number two के लिए right? yes so guys this is the reading for you reading के साथ में कुछ tips भी मैंने आप लोगों के साथ में आज share करी हैं I really hope के इन सब चीजों से आपकी help हो readings के through आपको clarity मिले आपके मन में अगर कुछ questions हैं तो आपको answer मिले उनके अगर ऐसा होता है तो please सबसे पहले वीडियो को like दे दीजेगा और अगर आप नए हूँ मेरे चैनल पे first time मेरे की वी कोई reading आप देख रहे हो तो चैनल को subscribe कर लिजे Tarot by TJ, become a part of my family and yes introduction में मैंने workshop के बार में आप लोगों को बताया था spell casting के लिए अगर आप सीखना चाहते हैं interested हैं तो आप मुझे contact कर सकते हैं I will see you guys next time till then namaste and take care